आप सब लोग आप सब लोग आप सब लोग ठीक होंगे आज हम लोग बनाने लगे हैं स्पाइसी चिकन चावमें चिकन चावमें की डेस्पी ट्राइ करने के बहुत बहुत ज़्यादा तरीके हैं और आप स्पाधियान के विड़स, बदाउट साउस, बड़ी स्पाइबल्स तो आज की जो देखे की आप उस में खास पात है कि मैं चिकन चावमें ड़ीकंशा दू है कि डेकन दूअ काष ताय तौझ गे लेकांने जुड़्स अट पारूं चारइंस करना बное। कुछ शेम्रामेज और गोबी को अच्छी तरह से कट कर लिया है जिससे आप इस वीडियो में भी देख रहे हैं इसके बाद मेरे उनको अच्छी तरह से वाश करके बासकिट में डालके ड्राय होने के लिए भी लग दिया है जब आपकी वेजटेबल स्यार हुजें तो एक खुली कढ़ाई में तकिपन चार से पांच चामा चॉई लेके उसमें सबसे पहरे गाज्रो को अच्छी तरह से रोज करें रग तक के गाज्रे नर्म नहीं हो जाती जब गाज्रे नर्म होजें तो इसमें तकरीबन वन एंडा हाफ टेबल स्पून काली मिर्चो का डाल दे और उसके बाद उसमें शिम्रा मिर्च और प्यास भी आड़ कर दे इसको आप अच्छी तरह से भून लें जब तक सारी सबजी मिक्स हो रही है उसके बाद इसमें ए जब यह दो तीन मिर्च पकज़ा है तो इसमें आप तकरीबन दो टेबल स्पून सिर्के के एड़ कर दे और यहां पर मैं केनल्स के चिकन चंक्स यूज करी हूं हाफ पैकेट वो मैंने इसके अंदर डाल दी हैं मैं इसको तीन-चार मिर्ट अच्छी तरह से मिक्स करके मैंने एक देख्ची में पानी ऑईल एंड सॉल डाल कर उबलने के रख दिया था उसके बाद में इसमें को कॉलसन की स्पैगेटी इस डाल रही हूं हाफ करके दाट इस एजी तो इट आप जब आप पड़ी भी फुल भी ऐसी बॉल कर लें तो को इसो नहीं और आप इसको कर सब्सक्राइब एक जू अबलने दे तो इस टाइम घृवन इस तो इस तरह से उबलने दे अपने अप्ने जो इसमें मसाला है इसमें सपासे शाब करें मेरे इसलामबाद मेट्र कैश्रीं केरी से अपने सबाइस लाइँ हूं जो के है जिंगर प्रूंट पाउडर में एंड पूर इसमें एड शूरा से प्रूंट और इसमें पाउड हैं इसके बार में इसके ने डालें नाशनल का चिरी गार्लिक सौस तो गिव इट लिटल बिट मोर शाइसनेस पकाऊंगी पास्ता वाटर एड़ करके मैंने इसमें तकरीबन वन टेबल स्पून ऑफ पास्ता वाटर एड़ किया है अब हमारा जो एक इंग्रीडियन रह गया है वो है सबस्प्यास ग्रीन अनियन्स मैंने इनको डाइस कर लिया था और वह भी मैंने इसमें आड़ करके इनको मिक्स कर लिया है यहां पर हमारा पास्ता बिल्कुल त्यार हो चुका है अब हम इसमें ओरेंज फूड कलर एड़ करेंगे वन टीस्पून तो गिव एड़ येलो चावमन लुक अन उसके बाद में इसको एक दो मिंट के लिए पकाएंगे और फिर स्टें कर लेंगे जो लास्ट इंग्रीडियन हमारे पास रहे है वह है कैबिज वह में एंड पर दा रही हूं तो गिव इट लिटल बिट मोर टुंचिनिस इसके बाद आप इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लें और कोई स्पाइस मसाला नमक कोई कम है तो आप दुबारा आड कर लें इसके ब हो गया है आप इस रेस्पी को जरूर ट्राइक करें ये बहुत मसे की बनी थी और जो अपनी रेकमेंडेशन्स है वो कमेंट सेक्शन में जरूर छोड़िएगा आई हो आपको ये रेस्पी पसंद आई हो टेक केर और अला आफिस मुश्कराइए नहीं जाएए आप भी खाना बनाएए